बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार को लेकर एक बार फिर से चर्चा हो रही है पटना में चर्चा तेज है कि नितीश कुमार गुजरात लोबी से नाराज है नितीश कुमार पीम मोदी और अमित्शा से नाराज है नाराजगी की बात तो पहले से चल रही है लेकिन अब जब निती आयोग की दिल्ली में बैठक हुई और सियम नितीश कुमार वहां नहीं पहुँचे तो चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया है अधिकारियों ने बताया कि बैठक में राजी का प्रतिनिधित्य उपु मुख्यमंत्री समराट चौधरी और विजय कुमार सी नहाने किया नितीश कुमार के इस महतपूर्ण बैठक से अनुपस्थित रहने का कारण अभी पता नहीं चल सका है हलगे यह पहली बार नहीं है कि मुख्यमंत्री नितीश कुमार निती आयोग की बैठक में शामिल नहीं हो रहे है CM नितीश पहले भी इस तरह की बैठक में शामिल नहीं हुए थे और बिहार का प्रतिनिधित्य तत्कालिन डिप्टी CM नहीं किया था जेडियू प्रवक्ता निरज कुमार ने नियूज अजन्सी पीटी आई भासा को बताया कि इस बार भी दोनों डिप्टी CM बैठक में शामिल होने गए थे इसके अलावा बिहार से चार केंद्रिय मंत्री भी आयोग के सदस्य हैं और वे बैठक में मुझूद रहेंगे प्रदानमंत्री मोदी निती आयोग के अध्यक्ष हैं वही नितिश कुमार की अनुपस्तिती से अलग इस बैठक में ममता बनर जी की उपस्तिती ने भी सबको चौकाया हलांकि चर्चा है कि ममता बनर जी बैठक बीच में ही छोड़ कर बाहर निकल गई इतना ही नहीं ममता ने इस दौरान कहा कि ये कैसे चल सकता है ममता बनर जी ने कहा कि उन्होंने बैठक में अपना विरोध जताया उन्हें बैठक में बोलने का मौका नहीं दिया जाता ये कैसे चल सकता है केंदर सरकार मनमानी कर रही है मैंने कहा कि आपको यानि केंदर सरकार को राज्य सरकारों के साथ भेद भाव नहीं करना चाहिए मैं बोलना चाहती थी लेकिन मुझे सिर्फ 5 मिनट बोलने दिया गया म बलकी सभी शेत्रिय दलों का अपमान है। दो डिमांड है जो मोदी पूरा नहीं कर रहे है। अमित साह ने उसका भी प्लान बना लिया है। पर इडी का शिकन जाकस गया है। और कहा जाता है कि संजीव हंस के तार कई जेडियू के नेता कई अधिकारियों से जुड़े हुए है। तो आप समझ सकते हैं जब एडी ने संजीव हंस की गरदन पकड़ी है तो हाथ नितीश के गिरेबान तक भी पहुँच सकता है। तो अब नितीश क्या करेंगे ये देखने वाली बात होगी अभी भले ही नितीश कुछ ना करें लेकिन एक महिने दो महिने या छे महिने बाद नितीश कुछ कर सकते हैं क्योंकि नितीश मौके का इंतजार कर रहे हैं नितीश सही समय का इंतजार कर रहे हैं और वो सही समय जल्दी ही आने वाला है क्योंकि महराष्ट, जार्खंड और हडियाना में विधान सबाचुनाव होने वाले हैं और तीनों ही जगा बीजेपी के स्थिति अच्छी नहीं है और वहां अगर हार मिलती है महराष्ट में अगर हार मिलती है जार्खंड में हार मिल जाती है या फि पिर नितीष के लिए वो सही समय होगा और नितीष इस बार सिर्फ पलटने भर से नहीं मानने वाले क्योंकि नितीष को कुछ बड़ा करना है नितीष को यह को यह मालूम है कि वो अगर इंडिये का साथ छोड़ भी देते हैं और सही समय आने पर नितीश अपने पत्ते खोलेंगे तो तब तक के लिए इंतजार करते रहिए क्योंकि क्लाइमेक्स अभी बाकी है तमाम अपडेट्स आपको देते रहेंगे बने रहें दर्शनी उज़ के साथ